नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल सक्सेस गुरु मंत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों सबसे पहले तो आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स के लिए आपका बहुत-बहुत धनिवाद जब मैं थोड़ा पहले वीडियो बनाके रख लेती हूं तो नाम नहीं पढ़ पाती हूं तो वो मैं आगे पीछे आप लोगों को जरूर नाम पढ़ूंगी और उत्तर देने में थोड़ा सा समय लग जाता है थोड़ी देस्ता जादा है ठीक है चले आज का वीडियो शुरू करते हैं आज हम बात करेंगे तोस निदी की ठीक है य ये एक प्रसिद्ध कवी हुए है ठीक है ये स्ट्रंग वेरपूर यानि सिंग्रोर जिला इलहाबाद के रहने वाले चतुर्भुत सुक्ल के पोत्र थे ठीक है इन्हों ने संबत 1791 में सुधा निदिनामत एक अच्छा बड़ा ग्रंत रसभेद और भावभेद पर बनाया इस खोज में इनकी दो पुस्तके और मिली है बिनैसतक और नक्सिक ठीक है तो तोस निदी की कौन-कौन से किताबें पुस्तके हो गए सुधा निदी बिनैसतक और नक्सिक तोस जी ने काब्यांगों की बहुत अच्छे और सरस उदाहरण दिये हैं उठाई हुई कल्पना का अच्छा निर्वाह हुआ है और भासा स्वाभाविक प्रवाह के साथ आगे बढ़ती है तोस जी एक बड़े ही सहद और निपोन का भी थे भावों का विधान सगोन होने पर भी कहीं उल्जा नहीं बिहारी के समान इन्होंने भी कहीं कहीं उहात्मक अत्युक्ति की हैं बहुत ज़्यादा मतलब उल्जांतेने वाले बढ़ा चड़ा के बाते बहुत ज़्यादा लिख दी हैं जो मतलब त्यभी नहीं कई बार प्रतीत होती हैं कविता के कुछ नमूने नीचे दिये गए हैं चलिए देख लेते हैं भूसन भूसित दूसन हीन प्रवीन महारस में छविछाई पूरी एक पदारत तेजही में परमारत स्वारत पाई ओ उकते मुकते उलही कवितोस अनोस भरी चतुराई होत सबै सुख की जनिता बनि आवतितो बनिता कविताई एक कहे हस उधा वजू ब्रज की जुवती तज चंद प्रभासी जाए कियो का हप्तोस प्रभू एक प्रान प्रिया लेही कंस की दासी जो हुते कान प्रवीन महा सोहा मतुरा में कहा मती नासी जीव नहीं उवियात जवे धिंग पाउडाती है कुविजा कछु आसी वड़ियास श्रीहरी की छभी देखी बेको आखियां प्रतिरों मही में करी देतो बैनन को सुनिबे हित सौन जिते तितिक्चो करीतो करीतो ठीक है बहुत ज़्यादा ज़्यादा इनके उधारां दिये गए मोढिंग छाड़ी नकाम नकाहु रहे तोस कहे लिखतो विधियेतो तो एकतार इती करनी करीके कली में कल की रती लेतो तो तनी में रभी को प्रतिबिंब परे किरने तो सो घन सरसाती भीत रहू रहिजात नहीं अखियां चक्चोंदी हवे जती राती बैठी रहो बली कोठिरी में कहतोस करो बिनिती बहुबाती सरसी नै निको आरसी सो अंकाम कहां कड़ी घामत में जाती अब चलिए देखते हैं दलपती राय और बंसी धर दलपती राय दो दिये गए देखें नमबर में भी यहां देखें 2627 एक साथ हैं दलपति राय और बंसी धर दलपति राय महराज बंसी धर ब्राम्हर थे दोनों एहम्दबाद गुजरात के रहने वाले थे इन लोगों ने समवत 1792 में उदैपुर के महराज जगत सिंग के नाम पर अलंकार कर नामक ग्रंध लिखा इसका आधार महराज जश्वन सिंग का भासा भूसन है ठीक है दलपति राय और बंसी धर दलपति राय मा ठीक है दोनों ने एक एक रंध लिखा अलंकार रतना कर अब यहां देखे यह प्रश्न कंभीर हो जाता है आप इसमें गलती मत करिएगा दो लोगों ने मिलके इसको ल सम्बंद alea subject का चंद्रा लोग के साथ जर जिस तरह से चंद्रा लोग के आधार पर कुबल में वैसा ही संबंद भासा भूसन के साथ अलंकार रतनाकर और कया है इस ग्रंथ में विसेशता ये है कि इसमें अलंगकारों का स्वरूख समझाने का प्रेत्म किया गया है। किर्टी कार्व में गढ़े लिखा नहीं गया था तो जहाँ पूड़ा बहुत गढ़े विसेश हो जाता है। रीतिकाल के बीतर व्याख्या के लिए कभी भी गद्य का उपयोग कुछ ग्रंतकारों ने सम्यक निरूपन की उतकंठा सूचित करता है। इस कुछ उतकंठा के साथ ही साथ गद्य के उन्नति की आकांच्या का सूत्रपात भी समझना चाहिए जो सैक्णों वर्स बात पूरी हुई। मतलब आप यहां से समझ सकते हैं कि जो गद्य के उन्नति का सूत्रपात यहां से हो गया था। लेकिन यह अकांच्या पूरी कब हुई। हिंदी कवियों की लंबी नामा वली एतिहासिक होज में बहुत भी होगी है। जब आप कहीं से किसी गरंत में किसी के उधारन और कुछ बाते लेते हैं तो उसका थोड़ा एतिहासिक महत्व भी बढ़ जाता है। कभी भी यह लोग अच्छे थे यह दोनों की बात हो रही है। पद्य रचना की निपोर्टा के अत्रेक इनमें भावकता और बुद्धी वैभा दोनों है। क्या बात है दोनों एक से थे। ट्विन्स थे सायद। इनका एकवित नीचे दिया जाता है। देख लेते हैं। समझ नहीं आता है। इसमें कौन सा अक्छर कौन सी लाइन किसने लिखी होगी। अरुन हरॉल नभ मंडल मुलुक पर चड़यो अक अकवय की तानिके किरिन कोर। आवत ही सावत न छत्रा जोए धाय धाय घोर घम सान करी काम आय ठोर ठोर। ससहर सेत भयो सक्ट क्यो सहम ससी अमील उलूक जाय गीरे कद रन और। दुन्दी देखी अरबिंद बंदी खाने ते भगाने पायक पुलिंद हेवे मलंद मकरंद चोर। ठीक है 26-27 दोनों एक साथ हैं उधारण भी इनके काम हैं देखिए दोनों ने इतने में निप्टा दिया। अब बात करते हैं सोमनादी की सोमनादी ये माथू ब्राम्हर थे और भरतपूर के महाराज वदन सिंग की कनिश्ट पोत्र प्रताप सिंग के यहां रहते थे। इन्होंने 1794 में रस पियूस निदी नामक रीती ग्रंथ का एक विस्त्रित ग्रंथ बनाया जिसमें पिंगल, कावे लक्षन, प्रयोजन, भेद, सब्द सक्ति, ध्वनी भाव, रस, रीती गुन, दोस्त, इत्यादी सब विश्यों का निरूपड है। यह दाजी के कावे निर्ने से बड़ा ग्रंथ है। कावे निरूपड में यह स्रीपती और दाजी के समान ही है। समझिएगा। काव्यांग निरूपड में यह किसके समान है। स्रीपती और दाजी के अगर यही बारीक चीज़ पूस दी गई तो आप अटक जाएंगे। जाना चाह रहे हैं वो भी कोई बहुत आम जगे नहीं है वो भी बहुत खाज जगे इसलिए मेहनत बेश के जादा ही लगनी है सुकली जी की पुस्तक वास्ता में थोड़ा पढ़ने में समस्या है लेकिन अगर आप वाकई में जाना चाह रहे हैं तो आपको कहीं न कहीं देखना पड़ेगा विसे निरूपन के अत्रेक्त कभी कर्म में भी सपल हुए हैं कभीता में ये अपना उपनाम ससीनात रखते थे ध्यान रखिएगा उपनाम में बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है सोमनात नहीं ससीनात रखते थे ये भी रखते थे इनमें भावक्ता और सहद्देता भी पूरी थी वो तो सब में मिल जाती के सव और एकात को छोड़के इसे इनकी भासा में कृत्रिम्ता नहीं आने पाई है इनकी एक अन्योगती कल्पना की मारमिक्ता और प्रसाद पूर्ण व्यंग के कारण बहुत प्रसिद करने के कारण इनकी कविता को साधारण समझना सहद्दैता के सर्वता विरुद्ध है ठीक है रस्पी उसने दिक्यात्रिक्त खोज में इनके तीन ग्रंत और भी मिलें वो भी देख लेंगे यह देखें यहां पेचीले मजमून मुझे समझ नहीं आता है कहां से सब कभी कभ अला जी भी उठा लेते हैं चलिए श्रीक्रेश ने लीलावती पंचाध्याई अठासो में लिखा था सुजान विला पद्य में अठारा सो साथ में मादव विनोध नाटक ठीक है मादव विनोध नाटक अठारा सो नो में उक्तग्रंतों के निर्मार काल की और ध्यान देन सिंगासन 32 के अनवात को यदि हम कावे ना माने तो कम से कम पद्य प्रबंध अवश्य ही कहना पड़ेगा मादव विनोध नाटक सायद मालती मादव नाटक के आधार पर लिखा हुआ प्रेम प्रबंध है पहले कहा जा चुका है कि कल्पित कथा लिखने की प्रथा हिंदी के कवियों में प्राया नहीं के बराबर है ज्यादा तर हिंदी के कवि एतिहासिक रत्तांत ही लिखते रहे हैं जो एतिहास में था कल्पना का मतलब कल्पित कता हैं कम लिखी है इन्होंने जागीर के समय समवत 1673 में बना पूहकर कविका रस रत्न अब तक नाम लेने योग कल्पित प्रबंद काव्य है बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है यह बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा ठीक है पूहकर का जो कवि रस रत्न है यह अब तक अब तक नाम लेने योग कल्पित प्रबंद काव्य है रस रत्न क्या है कल्पित प्रबंद काव्य है पूहकर क अता सोमनात जी का यह प्रयत्न उनके द्रश्ट वितार का परिचायक है नीचे सोमनात जी के कुछ कविताएं दी है ठीक है आये घन, आये घन, आये के उघरीगे प्रीतिनई नित कीजत है सब सोचल की बरतानी परी है सीखी धिठाई कहा ससिनात हमें दिन द्वैक पे जानी परी है और कहा लही ये सजनी कठिनाई गरे अति आनी परी है मानत है बर्जियों न कुछ अब ऐसी सुजान बानी की ऐसी सुजान ही बानी परी है जमकत बदन मतंग कुम उतंग अंगवार बदन बलेत भुसुंद कुंडलेत सुंद सिद्धिधार कंचन मनी में मुकुट जगमगय सुघर सीस पर लोचन तीन विसाल चार भुच ध्यावत सुरनर अब चलिए बात करते हैं रसलीन की ये थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट है रसलीन इनका नाम सेयद मुहममद सेयद गुलाम नभी था मुहममद पता नहीं कहां से आरव अरव ये प्रसिद बिल्ग्राम जिला हर्दोई के रहने वाले थे जहां अच्छे विद्वान मुसलमान होते आए हैं अपने नाम के आगे बिल्ग्रामी लगाना एक बड़े सम्मान की बात यहां के लोग समझते थे गुलाम नभी ने अपने पिता का नाम बदलकर बाकर लिखा है इन्हों ने अपनी प्रसेद पुस्ता अंगदरपन समध 1794 में लिखी जिसमें अंगों का उत्मा उत्र इच्छा सी चमतकार पूर्ण वरणन है सुक्तियों के चमतकार के लिए ये ग्रंत कावे रसिकों में बराबर विख्या चला आया है ये प्रसिद्ध होगा जिसने जन साधारण ब्यारी का समझते हैं अंगदरपण का ही है अब क्योंकि कन्फ्यूजन रामचंद्र सुक्ल जी को लगता है तो बाकी लोगों के लिए तो लगता ही होगा इसलिए बहुत इंपोर्टेंट हो गया आपके लिए अमिहला हलमत भरे सेत स्याम रतना जियत मरत जुक जुक परत जह चितवत एक बार मुझे लगता है सुक्ल जी को यह ऐसा लगता था जी ने समवत 1798 में रस प्रबोध नामक रस निरूपन का ग्रंत दोहों में बनाए इसमें ग्यारा सो पच्पन दोहें हैं और रस भाप नाइकाबेद सट रेतों बारा मासा आधी अनेक प्रसंगाएं हैं रस विशेकार्ट अपने ढंका ये छोटा सक्रंत है रसली ने स्व इंपोर्टेंट हो गया अगर इसको रस विस है कि छोटे सी ग्रंत कोई पढ़ लेंगे तो और कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा आपको रसों का अच्छा ग्यान हो जाएगा पर ये ग्रंत अंगदर्पन जैसा प्रसिद्ध नहीं हो पाया जबकि ये उनके खुद के हिसा सब्सक्रावली की गति द्वारा नात सौदर्य का अवकास बहुत ही कम रहता है अताहा चमतकार और उक्ति वैचित्र की ओर इन्होंने अधिक ध्यान दिया इनके कुछ नीचे दोहें नीचे दिये जा रहे हैं देख लीजे तो आप इनको देख लीजेगा उच्छे कमी गय जब बरिबंड सिंग की सभा में को सुसोबित करते थे रगुनाद जी किसकी सभा को सुसोबित करते थे बरिबंड सिंग की वा कासी नरेश ने इन्हें चौरा ग्राम दिया था इनके पुत्र गोकुलनात पौत्र गोपीनात और गोकुलनात के सिस्य मडिदेव ने महाभार रसिक मोहन जगत मोहन इसक महोत सब वियारी सत्साई की एक टीका का भी इन्होंने उले किया है इनका कविता कल 1790 से 1810 तक समझना चाहिए रसिक मोहन 1796 अलंकार का ग्रंते इसमें उदारण केवल स्रंगार के ही नहीं है वीर आदी अन्य रसों के भी बहुत हैं एक अच्छी विसेश्ता तो यह है कि इसमें अलंकारों के उदारण जो पद्य में आए हैं उनके प्राया सब चरण प्रस्तुत अलंकार के सुन्दर और सप़स्त उदारण होते हैं अभी तक कई कभीयों के बारे में सुखल जी ने बताया कि उनके उदारण भी उतने सही और इसपष्ट नहीं जो अपनी बात पूरी कह सकेफे लेकिन इनके बारे इस प्रेकार को उधर्ण करने में प्रयोग्त हो जाता अगया है कि बहुत से कवियों ने अलंकारों चलता जोगी सही ही में नहीं बागी साब ऐसे ही गया डाला उपमा के उधारण में इनका ये प्रसिद्ध कवित लीजिए भाई रीतिकाल के कवित पढ़ते पढ़ते तो फूल उठे कमलते अमल हितु के नैन रहे रगुनात भरे चैन रस सीरे दोरी आए भौर से करत गुनी गुन गान सिद्धी से सुजान सुख सागर सो नियरे सुरभी सी खुलन सुकभी की सुमति लागी चीरिया सी जागी चिंता जनक जीरे धन्न सपे ठाडे राम रवी के लसत आज भोरी के से नखत नरिंद भय पियरे काव्य कला धर ये इनका समवत 1802 का रसका गरंथ है इसमें प्रता नुसार भावभेद रसभेद थोड़ा बहुत कहकर नायका भेद और नायक भेद का ही विस्तरित वरणन है विसे निरूपण इनका उद्देश ही नहीं जान पड़ता जगत मोहन समवत 1807 वास्तव में एक अच्छे प्रतापी और एस्वर रिवान राजा की दिंचर्या बताने के लिए लिखा गया है जगत मोहन वास्तव में प्रतापी और एस्वर रिवान एक राजा की जो दिंचर्या होनी चाहिए उसको बताने के लिए लिखा गया है इसमें क्रश्ण भगवान के 12 गंटे की दिन्चरिया कही गई है काव विकलाधर में ध्यान रखिएगा काव विकलाधर में भगवान स्री क्रश्ण के 12 गंटे की दिन्चरिया कही गई है ऐसे प्रश्ण पीजी टी में कई बार पूछे गए है दिन चर्या राम की दिन चर्या पुछी गई थी तो क्रश्न की भी आप यात कर लीजेगा काव्य कलाधर में अब रितिकाल में हैं तो क्रश्न की ही होएगी राम की कहां इन लोगों को पसंद आएगी इसमें ग्रंदकार ने अपनी पहुगिता अनेक विश्यों जैसे राजन इस प्रकार वास्तव में पद्य होने पर भी यह काव्यांग ग्रंथ नहीं है मतलब लिखा तो पद्य में गया है लेकिन यह काव्य ग्रंथ नहीं का जा सकता है इसक माथसम में अपनी खड़ी बोली की रचना का सौक दिखाया है सौक चड़ा तो उन्होंने इसक माथसम ल पुर्दू के रूप में ही लोगों की धर्णा में थी। कविता के कुछ नमूने उद्रत किये जाते हैं। कहां भैयो महला नी मनी मर कती हैं। ऐसे सोहे उज्वल की रन जैसे चंद की। जानी दिन निपाल नंद लाल जू को कहे रगुनात पाए सुघरी अनंत की। छूटत फूहारे केंदो फूलो है कमल तासो कमल अमंद बढ़े धार्मक रंद की। ये भगवान। सुघरे सिलाह राके वायु वेगवाह राके रसद की राह राके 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 रहे भेन को चोर को समाज राके बजा और नजर राके खबरी को काज बहुरूपी हर फन को। सम भखाया राके सगुन लिवाया राके कहे रगुनात और विचार वीची मन को बाजी रहरे कबाहुना और सर परे जौन ताची राखे परजन को राजी सो भटन को। आप दरियाव पास नदियों के जाना नहीं दरियाव पास नदी हो गई सो धावेगी देर खत खेली आसरत को कभी राखता ना दर खत ही के आगे आसरे को बेली पावेगी मेरे तो लायक जो था कहना सो कहा मैंने रगुनात मेरी मती न्याव की की गावेगी वेह मुमताज आप की है आप उसके न आप क्यों चलोगे वेह आप पास आवेगी समझ गए आप लोग चलिए दूला जी को पढ़ लेते हैं दूला ये काली दास्रिवेदी के पावात्र और उदैनात्र कवींद्र के पुत्र थे ऐसा जान पढ़ता है कि अपने पिता के सामने ही अच्छी कविता करने लगे थे मतलब जब इनके पिता जीवे थे उन्हीं क के सामने अच्छी कविता लिखने लगे थे ये कुछ दिनों तक अपने पिता के समसामाइक रहे कवींद्र के रचे ग्रंत 1804 तक मिले हैं अताह इनका कविता काल समवत 1800 से लिखे 1825 के आसपास तक माना जा सकता है इनका बनाया एकी ग्रंत कविकुल कंठा भरण मिला है जिसमें निर्मार का नहीं दिया है पर इनके फुटकल कवित और भी सुने जाते हैं कविकुल कंठा भरण अलंकार का एक प्रसिद्ध ग्रंत है जिसमें यद्यपी लक्षण और उधारण एक ही पद में कहे गए हैं पर कवित और सवया के सामने बड़े छंद लेने से अलंकार स्वरूप और उधारण दोनों के सम्य कथन के लिए पूरा अवकास मिला है भासाबूसन आदिदोहों में रचे हुए इस प्रकार के ग्रंतों से इसमें यही विशिषते हैं इनके द्वारा सहच में अलंकारों का चलता बोद हो सकता है इसी से दूला ने इसके संबन्ध में आप ही कहा है अपने आप दूलाने का है बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है देख लीजिए जो या कंठा भरण को कंठल करे चितलाए जो या कंठा भरण को कंठल करे चितलाए सभा मद्य सोबा ले अलंकरती ठहराए खुदी इतनी मातवता बता दिये उन्होंने धियान रखेगा इनके कवी कुल कंठा भरण में केवल पच्चासी पद्धे हैं जो फुटकल जो कवित मिलते हैं वे अधिक से अधिक 15 या 20 होंगे अता इनकी रचना बहुत थोड़ी है पर थोड़ी होने पर भी ने बड़े मतिराम आधि के साथ दूला का ना भी नाम लिया जाता है इनकी इस सर्व प्रियता के कारण इनकी रचना की मधूर कल्पना मारमिक्ता और प्रॉड़ता है इनके वचन अलंकारों के प्रमाण में भी सुनाए जाते हैं और सहद सोताओं के मनुरंजन के लिए भी किसी कवी पर किसी कवी ने इन पर प्रसंद नोकर यहां तक ही कहा था और बराती सकल कभी दूला दूला रहा है बाकि सब बराती हैं कभी यह दूला है बड़ी हैं इनकी रचना के कुछ उदारान है अब उदाहरान पर माने सन माने तेई माने सन माने सन माने सन मान पाय यह तू है कहे कवी दूला अजाने आप माने आप मान सो सदन तिनही को छाड़ी यह तू है जानत है जेव तेव जात है बिराने द्वार जानी भूझे भूले तिनको सुना ये तू है काम बस परेको गाहत गरूर तो अपनी जरूर जा जरूर जाए इसको छोड़ देंगे भाई इन्होंने बहुत लंबा चोड़ा लिखा है आप इनको खुद देख लीजिएगा इतना सारा पढ़ते पढ़ते तो वीडियो अकेले इनी के उसमें चला जाएगा ठीक है चली अगले कवी को हम देख लेते हैं हमारे जो 32 में नंबर के कवी है कुमार मड़ी भटे इनका कुछ व्रत ग्यात नहीं है इन्होंने संबत 1803 के लगबग रसिक रसाल नामा के एक बहुत अच्छा रीती ग्रंथ बनाया था ग्रंथ में इन्होंने अपने को हरी ब संग ना बाहर आई च्छाई कुमार नई छिती में छवी मानो बच्छाई नई दरी आई उचे अटा चड़ी देख कहूं दिसी बोली यो बाल गरो अभिराई कैसी करो हरो हरो हीरे हरी आये न उलही हरी राई संभुनात मिस्र इस नाम के कई कवी हुए हैं जिनमें एक संभत 1806 में दूसरे 1867 में तीसरे 1901 में हुए हैं कि यहां प्रत्थम का उले किया जा रहा है यानि 1806 वाले का इन्होंने रस कलोल रस तरंगणी और अलंकार दीप नामक तीन रीति ग्रंथ बनाए हैं यह असोधर जिलाप फतेपुर के राजा भगवन्त रायखीची के आहां रहा करते थे अलंकार दीप में अधिकतर दोहे हैं कवित समया कम उधारन श्रंगार वर्णन में अधिक प्रयुक्त ना होकर अश्रे आश्रेदातार राजा के यस और प्रताफ वर्णन के अधिकत प्रयुक्त हैं आश्रेदातार राजाओं का यस और प्रताफ वर्णन जादा है आजु चतुरंग महाराज सेन साजत ही धोसा की धुकार धूरी परी मुहुमाई के भै के अजीरन के जीरन उजीर भै सूल उठी उर में अमीर जाहिता ही के भीर खेत बीच बचही को बीरु जानो इते धीरज न रहो संभु कौन हुसिपाही के भूप भगवन तबीर ग्वाही है खलक सबस्याहि लाई वदन तमाम पातसाही के ठीक है इन्हें भी देख लेते हैं सिव साहेदास ये जैपूर के रहने वाले थे इन्होंने 1809 में सिव चौपाई और लोकोगतिरस कौमुदी नामा डोगरंथ बनाए थे लोकोगतिरस कौमुदी की विचितरता ये है कि पक्खानों या कहावतों को लेकर नाइका भेद कहा गया है जैसे मतलब कहावतों का प्रयोग किया गया है नाइका भेद कहने में करो रुखाई नहिन बाम बेगी ले आओ घनस्याम कहे पक्खानों भरी अनुराग बाजी तात की भूजियो राग बोले निठो रिपिया बेन दोस आपो ही ती बैठी गई रोस कहे पक्खानों जेही गई मौन बेली नकुद्यों कूदी गौन चलिए अब आगे की बात हम अपने अगले वीडियो में करेंगे रूप साही जी से ठीक है अगर मेरा इतनी दे तक चलाना आपको अच्छा लग रहा हो आपके किसी काम आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ठीक है बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद नमस्कार